नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Aadhaar Classes में। आज हम बात करने वाले हैं हिंदी की नाइन्थ क्लास के बारे में। जी हाँ, तो आज हम बात करेंगे नाइन्थ क्लास के बारे में और आज जो है हम टॉपिक लेकर आए हैं क्रिया। क्रिया क्या होती है और क्रिया के कितने भेद होते हैं, आज हम ये कवर करने वाले हैं। इसका हम पार्ट वन कवर करेंगे आज, पार्ट वन करेंगे हम कल को। तो क्रिया का जो है अकर्मक और सकर्मक क्रिया, ठीक, आज ये कवर करने वाले हैं। और अंत में आपको फ्री प्रैक्टिस सेट मिलने वाले हैं और पीडीएफ आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराई दी जाएगी और ट्रिक के माध्यम से कवर करने वाले हैं। चलते हैं। तो क्रिया के हमारे दो प्रकार होते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, क्रिया जो होती है आपकी दो प्रकार की होती है, ठीक। एक तो होती है आपके कर्म के आधार पर, ठीक, और एक होती है आपकी रचना के आधार पर। क्रिया आपकी दो प्रकार की होती है, एक कर्म के आधार पर और एक रचना के आधार पर। तो आज हम बात करने वाले हैं कर्म के आधार पर। कर्म के आधार पर क्रिया जो होती है वो दो प्रकार की होती है, एक सकर्मक क्रिया, एक अकर्मक क्रिया। तो सबसे पहले क्रिया क्या होती है, क्रिया की परिभाषा जान लेते हैं। जिस शब्द से किसी कार्य के करने या होने का बोध हो उन्हें क्रिया कहते हैं, ठीक। जैसे बच्चे खेल रहे हैं, हवा चल रही है, स्त्रियां बातें कर रही हैं, दादाजी अखबार पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे देखो, अब एक चीज़ और इम्पोर्टेंट याद रखना, क्योंकि ये क्वेश्चन अब सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है कि क्रिया का मूल रूप क्या कहलाता है, तो वो क्या कहलाता है, धातु कहलाता है। ये क्वेश्चन अब ज़्यादा पूछा जा रहा है, ठीक है। तो धातु के साथ अगर ना प्रत्यय जोड़कर उसका रूप बना दिया जाता है। देखो, अगर सपोज करो कि क्रिया जो है, ठीक, क्रिया क्या होगा, क्रिया जो होगा वह अगर हमारा धातु रूप है, क्या है वह, धातु, और धातु और प्लस वह अगर प्रत्यय हो गया तो वह क्या हो जाता है, वह क्रिया का हो जाता है, ठीक है। यानी क्रिया का फॉर्मूला क्या हो गया, क्रिया का फॉर्मूला यहाँ पे आप देख सकते हो, जैसे हमने यहाँ पे लिख रखा है, ये सबसे लास्ट में है जो है ये आपका प्रत्यय है। प्रत्यय क्या होते हैं, जैसे ना, पन, ठीक है, जो किसी भी शब्द के लास्ट में जुड़ जाए और वह मतलब ना निकाले, ठीक है, वह होता है प्रत्यय। जैसे ना जुड़ रहा, ना का कोई मतलब नहीं होता, यहाँ पे भी ना इसका कोई मतलब नहीं है, ना का कोई मतलब नहीं है। लेकिन शुरू में क्या है, यहाँ पे ये शुरू में जो है ये है धातु शब्द है। ये क्या है, धातु शब्द। और धातु शब्द में अगर लास्ट में कोई भी चीज़ अगर एक्स्ट्रा जुड़ रहा तो वह क्या कहलाया जाता है, वह प्रत्यय कहलाया जाता है। और ये जो दोनों को ऐड करके बनाया जाता है वह क्या होता है, वह क्रिया होता है, ठीक है। तो जैसे लिख प्लस ना लिखना, चल प्लस ना चलना, और पढ़ प्लस ना पढ़ना। अब क्रिया के भेद आपके मैंने बताई दिए कि दो प्रकार के होते हैं, कर्म के आधार पर और रचना के आधार पर। आज हम बात करेंगे कर्म के आधार पर। कर्म के आधार पर आपके दो प्रकार के होते हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया।
तो इसको हम ट्रिक के माध्यम से करेंगे, आपको बहुत ध्यान से देखना है इसको। सबसे पहले बात करते हैं सकर्मक क्रिया। सकर्मक आपको अगर हमने तोड़ा तो ये क्या हो रहा है, स प्लस कर्मक। कर्मक का मतलब कर्म, स का मतलब क्या है यहाँ पे, यहाँ पे स का मतलब हो गया यानी वहाँ पे सकारात्मक रूप दे रहा है, यानी वो चीज़ कर्म के साथ जुड़ रहा है। इसका मतलब ये हो गया कि जहाँ पे आपका जिस क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं, ठीक है। यानी उसमें क्या आना चाहिए कि कर्म जो है वहाँ पे आना चाहिए, यानी क्रिया के साथ अगर आपका कर्म आ रहा है, क्रिया के साथ आपका कर्म आ रहा है तो वहाँ पे क्या होगा, वो सकर्मक क्रिया होगा। अगर क्रिया के साथ में कर्म नहीं आ रहा होगा तो वो क्या होगा, अकर्मक क्रिया होगा। जैसे आपका भावना कहानी पढ़ती है, ठीक है, मोहन फुटबॉल खेलता है। अब सकर्मक क्रिया की पहचान कैसे करोगे, ट्रिक के माध्यम से। अगर आपके साथ में यानी क्या किसे किसको शब्द लगाकर अगर वहाँ पे प्रश्न पूछने की उत्पत्ति हो रही है ना, या फिर प्राप्ति हो रही है, तो वहाँ पे क्या होगा, सकर्मक क्रिया होगा। जैसे हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे एक एग्जाम्पल है, पुलिस ने चोर को पीटा, तो यहाँ पे क्रिया क्या है, क्रिया है यहाँ पे पीटना, ठीक है। अब किसको पीटा या क्या पीटा या फिर किसे पीटा, तो किसे पीटा भाई, चोर को। तो चोर क्या है यहाँ पे, चोर है आपका कर्म। क्या है चोर यहाँ पे, कर्म। और पीटना क्या है आपका यहाँ पे, क्रिया। तो पीटना है आपका क्रिया, ये है आपका कर्म। तो यहाँ पे कर्म आ रहा तो ये क्या हो गया, सकर्मक क्रिया हो गई है, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, नेहा पुस्तक पढ़ रही है, ठीक है, नेहा पुस्तक पढ़ रही है, तो पढ़ना क्या है यहाँ पे, पढ़ना। तो पढ़ना क्या है यहाँ पे, क्रिया है, ठीक है, पढ़ना क्या है यहाँ पे, क्रिया है। और नेहा क्या पढ़ रही है, किसको पढ़ रही है, किस किसे पढ़ रही है, तो वो क्या पढ़ रही है भाई, पुस्तक। तो यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे ये ये आ गया भाई यहाँ पे सकर्मक क्रिया। अब सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं, ठीक है। वैसे ये क्वेश्चन पूछा नहीं जाता सकर्मक क्रिया के कितने भेद होते हैं, बस वही पूछा जाएगा कि क्रिया के कितने भेद होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, कर्म और रचना के आधार पर, ठीक है। अब आपका सकर्मक क्रिया के बारे में पता करते हैं। ये आपका इसमें दो कर्म भी हो सकते हैं, एक कर्मक वाले भी हो सकती हैं, ठीक है, यानी एक कर्मक और द्विकर्मक। एक कर्मक में क्या है, जहाँ पे सिर्फ एक ही कर्म होगा, ठीक। द्विकर्मक में क्या है, जहाँ पे दो कर्म होंगे आपके। अब पहचान कैसे करनी, वही पहचान करनी क्या किसे किसको लगाकर। जैसे मोहन ने साइकिल चलाई, क्या चलाई भाई, साइकिल। यहाँ पे कितना, सिर्फ एक ही कर्म है। अब यहाँ पे नीरज ने विवेक को पुस्तक दी, ठीक, यानी दी, क्या दी भाई, पुस्तक दी, और किसको, विवेक को। तो तो यहाँ पे कितना कर्म हो गए, यहाँ पे हो गए दो कर्म, ठीक, विवेक और एक आपका हो गया पुस्तक। तो ये क्या हो गया भाई, ये इसमें दो कर्म आ गए, यानी यह सकर्मक क्रिया हो गई है। अब बात करते हैं अकर्मक क्रिया की। अकर्मक वैसे ही पता चल रहा है, अ का मतलब होता है यानी बिना, यानी वहाँ पे वहाँ नहीं होगा। कर्मक का मतलब कर्म, यानी बिना कर्म के क्या होगा, बिना कर्म के। जो क्रिया बिना कर्म के होगी वो होगी आपकी अकर्मक क्रिया। जैसे आपका एग्जाम्पल बता देते हैं हम, पहले इसकी परिभाषा बता देते हैं। जिस क्रिया का फल सीधा कर्ता पर पड़ता है उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। एग्जाम्पल, ममता हंस रही है, ठीक है, या हंस रही है, क्या है भाई? हंसना। अब कौन हंस रही है भाई? ममता। अब ममता यहाँ पे क्या है? ममता जो है यहाँ पे यह है आपका संज्ञा शब्द है। क्या है यहाँ पे? संज्ञा। तो इसलिए यहाँ पे ये कर्म नहीं होगा। ममता जो है कर्म नहीं है, जबकि एक संज्ञा है, यानी कर्ता है। बच्चा रो रहा है, अगला देख लेते हैं रोना। रोना से पहले क्या आ रहा है? बच्चा। और बच्चा क्या आया यहाँ पे? संज्ञा है, ठीक है, ना कि यहाँ पे कर्म है। अब राहुल उठ गया, उठना, उठना से पहले क्या है यहाँ पे? राहुल। और राहुल जो है आपका वह संज्ञा है, ना कि वह आपका कर्म है। तो I hope कि सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया आपकी समझ में आया होगा। अब चलते हैं हम अपने प्रैक्टिस सेट की तरफ चलते हैं और आपको क्वेश्चन लगाने हैं कितने आपके आंसर सही होते हैं। तो प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ये रेड कलर में दिखाई दे रहा होगा सब्सक्राइब लिखा हुआ, इसको दबा देना और बेल आइकन जरूर दबाना ताकि इससे नेक्स्ट वीडियो वो आप तक पहुंच जाए। और एक बात और, अगर आपने अभी तक मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया और शेयर नहीं किया तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा कर देना। अब बात करते हैं प्रैक्टिस सेट की कि आपके कितने क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन आ गया आपका सकर्मक क्रिया वाला वाक्य बताना है आपको कि सकर्मक क्रिया वाला वाक्य कौन सा है, यानी आपका सकर्मक यानी उसमें कर्म होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो सबसे लास्ट का देखो, सतीश ने केले खरीदे, ठीक है। तो उसने क्या खरीदना, यानी खरीदना क्या है? क्रिया है। क्या खरीदा उसने? केले खरीदे। यहाँ पे कर्म क्या है? यहाँ पे केला। तो इसका एग्जाम्पल जो है सबसे लास्ट वाला वो आपका सही हो जाएगा। यहाँ पे देखो रोना, रोना से पहले क्या आ रहा? सदा, सदा आपका कर्म नहीं है यहाँ पे, ठीक है। चढ़ना, ठीक है, क्या चढ़ रहा, किस पे चढ़ रहा, ठीक है, ये नहीं बन रहा। गिरना, ठीक है, छत, ये नहीं बनना। तो सबसे लास्ट का हो जाएगा आपका डी आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है, जिस विकारी शब्द के प्रयोग से हम किसी वस्तु के विषय में कुछ विधान करते हैं उसे क्या कहते हैं, ठीक है। तो उसको क्या कहते हैं भाई? उसे बोलते हैं हम क्रिया, ठीक है। तो दो क्वेश्चन हो गए हैं आपके। आपका अगला क्वेश्चन है, किस वाक्य में सकर्मक क्रिया नहीं है? आपको क्या बताना है? सकर्मक क्रिया नहीं है, इसका मतलब वो अकर्मक क्रिया होगी। तो देखो यहाँ पे सबसे लास्ट में जो है मोर नाचता है, मोर नाचता है, इसमें कोई कर्म नहीं नजर आ रहा है हमें, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ मोर क्या है? संज्ञा है। नाचना क्या है यहाँ पे? आपका क्रिया हो गई, ठीक है। और आपका है जो है सहायक क्रिया हो गई। तो यहाँ पे कोई भी आपका कर्म नहीं दिए दिखाई दिया हमें, लास्ट का हो गया आंसर। तो आपको इसी तरीके से आंसर लाने हैं, आपको इसी तरीके से आंसर बताने हैं आपके कितने आंसर सही हो रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है, यानी वहाँ पे क्या होगा? कर्म नहीं होगा, ठीक है। तो आपको ये भी, आपको जब आप ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि इसका आंसर कौन सा होना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन से देख के पता चल जाएगा आपको। अकर्मक क्रिया वाला बताना है आपको। देखो इसमें हमें पता चल रहा है कि आ, सबसे पहला देखते हैं, ठीक है, ढूंढ खड़ा है, नहीं, हम सिनेमा देखते हैं, ये भी नहीं बनेगा। रमेश सो चुका है, ये भी नहीं बनेगा। सबसे लास्ट का देखो, सीता नृत्य करती है, ये आपका बन जाएगा, ठीक है, तो सबसे लास्ट का हो जाएगा। क्यों? क्योंकि करना क्या है वहाँ पे, नृत्य कर रही है वो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, संजय बहुत देर से टहल रहा है, कौन सी क्रिया है? तो यहाँ पे देखो टहलना क्या है, टहलना, ठीक है, बहुत देर से, ये आपका कर्म नहीं है, तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो जाएगा अकर्मक क्रिया। कौन सा? अकर्मक क्रिया। अगला क्वेश्चन है, कौन सा क्रम सही नहीं है? आपको क्रम बताना है कौन सा क्रम सही नहीं है। तो देखो प्रेरणार्थक क्रिया का मतलब होता है यानी किसी से प्रेरणा मिलना, ठीक है। अब मुकेश खाना पकवाता है, ठीक, या अगर वो बोलता मुकेश ने खाना पकवाया तो यानी किसी से काम करवाया, तो ये आपको प्रेरणा नहीं मिल रही। अगला क्वेश्चन है, घोड़ा सड़क पर खड़ा है, अकर्मक क्रिया। देखो खड़ा कहाँ पर है भाई, सड़क पर, तो ये आपका यहाँ पे अकर्मक क्रिया आपका नहीं होगा। अगला है भाई, पुलिस ने चोर को पकड़वाया, ठीक है, पकड़ना किसको भाई, चोर को, तो ये आपका यहाँ पे अकर्मक क्रिया का बहुत दे रहा है, यानी ये आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में सकर्मक क्रिया नहीं है, ठीक है, तो इसको सकर्मक क्रिया नहीं है, तो यहाँ पे वैसे ही नजर आ रहा है आपको सी, रणवीर बहुत देर से टहल रहा है, टहलना कब से, बहुत देर से, तो ये आपका सकर्मक क्रिया नहीं अकर्मक क्रिया होगी। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में अकर्मक क्रिया नहीं है, ठीक, आपका अकर्मक क्रिया बताना है। तो अगला क्वेश्चन था किस क्रम में अकर्मक क्रिया नहीं है, तो ये वैसे ही दिख रहा है आपको अकर्मक क्रिया नहीं है यानी सकर्मक क्रिया, यानी यहाँ पे बी नजर आ रहा होगा आपको, रमेश ने मुझे पत्र लिखा, तो पत्र किसको लिखा भाई, मुझको, यानी कर्म यहाँ पे नजर आ रहा है, तो बी आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है, कौन सा क्रम सही नहीं है, ठीक, आपको सही नहीं है वो क्रम बताना है आपको, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे देखो सकर्मक क्रिया है यहाँ पे, ठीक है, वह चालाक निकला, तो निकलना कैसा निकला, वो चालाक निकला, तो यहाँ पे सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया कौन सी है, तो आपको बताना है सकर्मक क्रिया कौन सी है। तो यहाँ पे जो है लिखना जो है सकर्मक क्रिया है। इस तरीके के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और इस तरीके के क्वेश्चन आते भी हैं, ठीक है। तो क्या लिख रहा है, यानी कुछ ना कुछ लिख रहा होगा, ठीक है। क्या हंस रहा है ये नहीं बनेगा, क्या रो रहा है वो नहीं बनेगा, क्या उठ रहा है यो नहीं बनेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और शेयर करना।
और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को फैलाना ताकि दूसरे बच्चों को भी फ़ायदा हो जाए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करना और बेल आइकन ज़रूर दबाना इसके पास वाला, ठीक है, घंटी का बटन, ताकि इससे नेक्स्ट वीडियो जितनी है वो आप तक पहुंच जाए और आप लोगों का फ़ायदा हो जाए। नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।